एक बड़ी popular और important phrase है, let down, popular बहुत इसरो, simple भी आप इसे कह सकते हैं, बाकी ये phrase, real life में use बहुत जादा की जाती है, let down का मतलब होता है, किसी को निराश करना है तरीके से, to dissatisfy, to fail or disappoint, लोग promise करते हैं, I promise you mama that I would never let you down again, मैं आपसे बादा करता है mama कि दुबारा मैं कभी आपको निराश नहीं करूंगा, मैं शिकायत का मौका नहीं करूंगा, I would never let you down again, मैं दुबारा, कभी आपको निराश नहीं करूंगा, to let down somebody का मतलब, to disappoint the person, to disappoint the person, let down करना, निराश करना, दुखी करना, disappoint करना, we have examples, let's read them, I promise I won't let anyone down this time, I said married to her mother, Mary नहीं ये बात अपनी माज से बोली, इस बार मुझे एक बार और और पढ़ने का मौका दें, मैं इस बार किसी को भी निराश नहीं करूंगा, फिर, ये देखी, दूसरा भी sentence से पढ़िए, the low crop yields, yields का मतलब होता है, उपज, जिसको produce कह सकते है, must have surely let down the farm, ये जो फसल में पैदावार कम हुवी है, निश्यत रूप से इसके चलते, जो है किसान परेशान हुआ होगा, इसने जरूर किसान को निराश किया होगा, low crop, मतलब उपज बड़ी खराब होगी जिसके चलते, दोसरा भेती है, बड़ा दुखी होगा, so we got the answer, it's option number three, let down, किसी को disappoint, I hope समझ में आया होगा.